तो hello friends, welcome to Tech HM YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे यूनियन बैंक की जो अब नोटिफिकेशन आई है उसके बारे में। यहाँ पर यूनियन बैंक ने अपने स्पेशलिस्ट ऑफिसर वाली जो पोस्ट है उन्हें यहाँ पर लागू किया है। तो आज इसकी नोटिफिकेशन की पूरी जानकारी मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। इसमें आज सब कुछ हम जानेंगे, कैसे कौन सी रिक्रूटमेंट है, लास्ट डेट कब है, क्या एज क्राइटेरिया है, क्या एलिजिबिलिटी है, ये सारा आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आखिर तक देखना और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाली ऐसी और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, यूनियन बैंक की तरफ से यहाँ पर स्पेशल ऑफिसर की यहाँ पर जो वैकेंसीज है वो यहाँ पर निकली हुई है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यूनियन बैंक की जो नोटिफिकेशन है उस पर आ जाते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इसकी टोटल पोस्ट के बारे में। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि कितनी टोटल पोस्ट है। तो यहाँ पर 606 जो टोटल पोस्ट स्पेशल ऑफिसर की यहाँ पर यूनियन बैंक की तरफ से यहाँ पर निकली हुई है, जिसमें chief manager T assurance lead है, ये आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो पोस्ट है वो यहाँ पर मैनेजर की जो क्रेडिट पोस्ट है वो है, जिसमें तीन सौ इकहत्तर पोस्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। और उसके बाद हमारे पास यहाँ पर फोरेक्स की जो असिस्टेंट मैनेजर की जो पोस्ट है वो यहाँ पर देखने को मिलती है, जो है तिहत्तर पोस्ट। उसके बाद यहाँ पर पच्चीस पोस्ट हमें यहाँ पर लो की यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। Then उसके बाद हम यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे कि कौन कौन सी कैटेगरीज में ये इसे डिवाइड किया गया है, कैसे कैसे पोस्ट को यहाँ पर डिवाइडेशन किया गया है। तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा हमारी यहाँ पर जो पोस्ट है उसे हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आती है मैनेजर रिस्क। तो यहाँ पर अनरिजर्व्ड कैटेगरी की यहाँ पर जो पोस्ट है वो सत्ताईस यहाँ पर दिखाई गई हैं। उसके बाद सबसे ज़्यादा वाली पोस्ट जो हमारे पास यहाँ पर दिखाई देती है वो है मैनेजर की क्रेडिट पोस्ट। तो यहाँ पर एससी की छपंजा पोस्ट यहाँ पर देखने को मिलती है, एसटी की ट्वेंटी एट और यहाँ पर ओबीसी की हंड्रेड यहाँ पर पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की थर्टी एट पोस्ट यहाँ पर देखने को मिलती है। यूआर मतलब जनरल कैटेगरी की यहाँ पर वन फोर्टी नाइन पोस्टेज यहाँ पर यहाँ देखने को मिलती है, जो कि टोटल बनता है three seventy one total post इस एक जो पोस्ट की वो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। उसके बाद असिस्टेंट मैनेजर की फोर एक्स की भी यहाँ पर पोस्ट जो तिहत्तर टोटल पोस्ट है वो हमें देखने को मिलती है। स्टार्ट डेट है इसकी तीन दो से दो हज़ार चौबीस से शुरू होकर तेईस दो दो हज़ार चौबीस तक हम इसे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में हम नीचे देखते हैं तो यहाँ पर हमारे पास पोस्ट यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसमें एज जो मैक्सिमम और मिनिमम क्राइटेरिया है वो थर्टी से फोर्टी फाइव की मैक्सिमम एज क्राइटेरिया है, जिसमें यहाँ पर क्वालिफिकेशन बीटेक डिग्री और यहाँ पर जो चीफ मैनेजर सोल्यूशन आर्किटेक्ट की जो है और उसमें टेन ईयर मैक्सिमम एक्सपीरियंस चाहिए। तो हम जल्दी से नीचे चलते हैं और जो मैनेजर क्रेडिट वाली हमारी पोस्ट है जिसमें सबसे ज़्यादा यहाँ पर पोस्ट देखने को मिलती है, उसको हम यहाँ पर देख लेते हैं कि उसमें हमें क्या क्वालिफिकेशन और क्राइटेरिया चाहिए। तो यहाँ पर मैनेजर क्रेडिट पोस्ट में हमें यहाँ पर बैचलर डिग्री की यहाँ पर ज़रूरत है, जिसमें सिक्सटी परसेंट में एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए और यहाँ पर S T S C O B C P W D के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए। तो यहाँ पर एज है वो ट्वेंटी फाइव से थर्टी फाइव तक यहाँ पर रखी गई है। उसके बाद यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। उसके बाद हम देख लेते हैं यहाँ पर जो एज रिलैक्सेशन है वो कैसे मिलती है। तो जो वहाँ पर एज रिलैक्सेशन है एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पर फाइव ईयर की जो एज रिलैक्सेशन यहाँ पर मिलती है। ओ बी सी कैटेगरी के लिए यहाँ पर थ्री ईयर्स की जो एज रिलैक्सेशन हमें मिल रही है। उसके बाद पी डब्ल्यू डी वालों के लिए टेन ईयर्स की यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिख रही है। एक्स सर्विस के लिए यहाँ पर फाइव ईयर है और और एक्स्ट्रा यहाँ पर फाइव ईयर यहाँ पर हमें मिल जाती हैं। उसके बाद आगे चलिए तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो ऑनलाइन जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसे हो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। जो यहाँ पर जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसे है वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन टेस्ट होगा वो यहाँ पर जो ये पोस्ट कोड है इसके हिसाब से एक दो तीन से सोलह तक के यहाँ पर जो यहाँ पर जो पोस्ट कोड है वो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। उसमें आपको यहाँ पर professional knowledge relevant to this post, तो यहाँ टू द पोस्ट यहाँ पर हंड्रेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे जो दो सौ मार्क्स के होंगे। उसके बाद नीचे आ जाते हैं तो ये वाले जो सतारह से लेकर ट्वेंटी वन तक पोस्ट है, पोस्ट कोड है, उसमें आपको यहाँ पर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में ट्वेंटी फाइव मल्टीपल क्वेश्चन जो कि ट्वेंटी फाइव मार्क्स के आएंगे। उसके बाद रीजनिंग है वो फिफ्टी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है जो फिफ्टी मार्क्स के यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। उसके बाद यहाँ पर professional knowledge to relevant to this post, तो यहाँ पर फिफ्टी जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो उसके आएंगे, जिसमें से ये मार्क्स है जो वो हंड्रेड मार्क्स का रहने वाला है। देन इंग्लिश लैंग्वेज का जो हमारा टेस्ट है वो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा, जो इसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे। Total one fifty multiple choice question आएंगे जिसमें जो दो सौ मार्क्स के होंगे। यहाँ पर एक सौ बीस मिनट हमारे टाइम ड्यूरेशन यहाँ पर रहने वाला है। उसके बाद हम यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर्स यहाँ पर हम देख लेते हैं कि कौन कौन से ये एग्जामिनेशन सेंटर है जिसमें हम पेपर को जिसमें पेपर को जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन को कंडक्ट किया जाएगा। तो ये सारे जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन है दिल्ली एनसीआर, चंडीगढ़, लखनऊ, कोलकाता, पटना, जो ये सब जो सेंटर है यहाँ पर जो बारह सेंटर है यहाँ पर एग्जामिनेशन को जो कंडक्ट किया जाएगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं फ़ीस की। जो एप्लीकेशन की फ़ीस रहने वाली है वो क्या रहने वाली है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन की फ़ीस जनरल ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी वालों के लिए एट फिफ्टी इंक्लूडिंग टैक्स यहाँ पर रहने वाली है और एस टी एस सी और पी डब्ल्यू डी वालों के लिए वन सेवेंटी फाइव यहाँ पर फ़ीस है जो इस फॉर्म की वो यहाँ पर रहने वाली है। तो ये तो फ्रेंड्स ये था सारा नोटिफिकेशन जिस यूनियन बैंक की जो स्पेशल ऑफिसर की जो पोस्ट है उसके बारे में। आ, तो आशा करता हूँ कि आपको सारी डिटेल नोटिफिकेशन आपको समझ आ गई होगी। अगर आप इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि इसकी मैं एक वीडियो अलग से डाल दूँ ऑनलाइन फॉर्म फिल करने की, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप तक डेली पहुँचती रहे।